राधे राधे सभी को। सो फ्रेंड आज हम देखने वाले हैं एसएससी जीडी कांस्टेबल में जीएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो ये पेपर आएगा ये 16 जनवरी 2023 का पेपर आएगा, जिसमें हम चार शिफ्ट के पेपर देख लेंगे। यानी कि इस वीडियो में आपको 80 क्वेश्चन मिलने वाले हैं जीएस के, और आपको एक आइडिया मिल जाएगा, एक ओवरव्यू मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं जीडी के एग्जाम में जीएस से, और आप किस तरीके से इसको प्लान करके जीएस के अंदर मैक्सिमम नंबर कैसे लेके आने हैं, आपको कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा और एक ओवरव्यू मिल जाएगा कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हम बात करें करंट अफेयर्स हो गया, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस, कहाँ से कितने क्वेश्चन रहते हैं, कैसे क्वेश्चन रहते हैं, ताकि आप प्लानिंग के साथ जीएस की तैयारी करें और मैक्सिमम नंबर गेन करके इस बारी का GD Constable निकालें। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरी चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे जीएस की जीडी के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी और आप वहाँ पे क्लिक करके पहले वाली वीडियो देख के आप वहाँ से भी एक तरीके से रिवीजन और आइडिया लगा सकते हैं कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जीडी के अंदर। ठीक है, तो चलते Coaching की तरफ हम। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है और ये क्वेश्चन जो आर्ट एंड कल्चर से आया हुआ है और हर एक सेट के अंदर आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो आर्ट एंड कल्चर पढ़ के रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो। ठीक है, देखो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य रूप सिक्किम से संबंधित है? तो ताशी शब्दों नृत्य रूप सिक्किम से संबंधित है और आपको इसी प्रकार से हर एक स्टेट के नृत्य पढ़ के रखना है ताकि आप इजीली क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है और ये क्वेश्चन आपको देखने में लगेगा कि करंट अफेयर से आया होगा, पर ये क्वेश्चन करंट अफेयर से नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक जनरल क्वेश्चन है। 10 अप्रैल 2022 तक लोकसभा के लिए कितने आम चुनाव हो चुके हैं? तो आपको बताना है अब तक कितनी बार आम चुनाव हो चुके हैं। तो टोटल 17 बार आम चुनाव हो चुके हैं। सबसे पहला जो आम चुनाव हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के बीच में हुआ था। उसके बाद से अब तक देखोगे तो 17 बार जो है भारत में आम चुनाव हो चुके हैं। तो बहुत जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन है। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी जीडी के अंदर पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है और ये साइंस से क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। प्लास्टोडस जिसमें डैश रंजक क्लोरोफिल होता है, क्लोरोप्लास्ट कहलाता है। तो हरे रंजक होते हैं जो क्लोरोप्लास्ट कहलाते हैं। तो साइंस से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब ये पहला क्वेश्चन देखने को मिला है, आगे आपको एक से दो क्वेश्चन और हो सकते हैं, तो मतलब दो या तीन क्वेश्चन साइंस से देखने को मिल सकते हैं आपको एग्जाम के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था। जलियांवाला बाग कहाँ पे स्थित है? सभी को पता है पंजाब में स्थित है और ये कांड जो है 1919 में हुआ था, ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हिस्ट्री यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन देखने को मिला है भी। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लो, निम्नलिखित में से किसे 2001 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये मैंने हर एक सेट के अंदर देखा है संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, यहाँ से हर एक सेट के अंदर क्वेश्चन देखने को मिला है, तो आपको एक बार पढ़ के रखना है। संगीत नाटक अकादमी से काफी क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ये स्टैटिक जीके से है, तो इसलिए आपको संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार ही जरूर पढ़ लेना है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परंपरागत आदानों का उपयोग और आधुनिक तकनीकों की अनुपस्थिति कृषि उत्पादकता को डैश की ओर ले जाती है। तो किस साइड ले जाएगी? अगर आप कृषि के अंदर वही पुरानी चीज़ों को अपनाओगे तो कहाँ जाएगी कृषि? हमारी कृषि निम्न स्तर की होती चली जाएगी, यानी कि हम नई चीज़ों को नहीं अपनाते हैं तो हमारी जो कृषि की उत्पादकता होगी वो निम्न होती चली जाएगी, उसमें कोई भी सुधार नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? निम्न स्तर। बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसको आप इजीली अंडरस्टैंड कर आंसर दे सकते हो इसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है और ये क्वेश्चन जो है स्टैटिक जीके से आया हुआ है। विश्व शतरंज चैंपियन विश्वनाथ आनंद किस देश से हैं? तो वो भारत देश से, हमारे देश से ही हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ है और ये भी स्टैटिक जीके से आया हुआ है। भारत का कौन सा पड़ोसी देश राष्ट्रीय मंडल खेलों का हिस्सा नहीं है, यानी कॉमनवेल्थ खेलों का हिस्सा नहीं है, वो है चीन। चीन जो है राष्ट्रीय मंडल खेलों का हिस्सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लो, काफ़ी इजी क्वेश्चन है और स्पोर्ट्स से आया हुआ क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन सा तैराकी के खेल में इस्तेमाल किए जाने वाला एक स्ट्रोक है? तो वो बटरफ्लाई स्ट्रोक है जो तैराकी खेल में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देख लो, साइंस से क्वेश्चन आया हुआ है। जब मेंडलीफ ने अपना काम शुरू किया तो कितने तत्व ज्ञात थे? तो उस टाइम जब उन्होंने अपना काम शुरू किया तो तिरसठ तत्व ज्ञात थे उस टाइम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है और ये भी आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन आया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा फसल उत्सव मुख्य रूप से पश्चिम उड़ीसा के लोगों द्वारा मनाया जाता है? तो नुआखाई उत्सव जो है मुख्य रूप से पश्चिम उड़ीसा में मनाया जाता है। तो आप देख सकते हो आर्ट एंड कल्चर से काफ़ी टफ क्वेश्चन बनाए जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा आर्ट एंड कल्चर को फोकसली पढ़ के रखना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारहवा है और हिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है। डैश जो कनिष्ठ के दरबार में रहते थे ने बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित की रचना की, तो वो थे अश्वघोष। इन्होंने बुद्ध चरित की रचना की थी। तो हिस्ट्री से भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो आपको हिस्ट्री पढ़ के रखनी है। क्वेश्चन नंबर आप थर्टीन देख सकते हो। 1976 में बयालीसवें संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में कौन सा नया भाग सम्मिलित किया? तो भाग फोर्थ ए इसमें सम्मिलित किया गया था और इसके अंदर हमारे मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या की गई थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भाग था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है और ये क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स से आया हुआ है और नवंबर मंथ का करंट अफेयर्स पूछा गया है और आपको एक साल भर के करंट अफेयर्स पढ़ के रखने पड़ेंगे, ठीक है। किस राजनीतिक नेता ने नवंबर 2022 में उत्तर प्रदेश में गोला गोकर्णनाथ निर्वाचक क्षेत्र से उपचुनाव जीता? तो आप देख सकते हो किस टाइप का करंट अफेयर्स बनाए जाते हैं, तो आपको करंट अफेयर्स पढ़ के चलने हैं ध्यानपूर्वक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यहाँ पे इंग्लिश में आ गया, मैं हिंदी में पढ़ देता हूँ। वह ब्याज दर है जिस पर रिजर्व बैंक एल के तहत पात्र सरकारी प्रतिभूतियों के संपार्श्विक के खिलाफ बैंकों से चल निधि को अवशोषित करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम रिजर्व रेपो रेट बोलते हैं। ये इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है और इकोनॉमी से भी आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको इकोनॉमी के भी 400-500 क्वेश्चन पढ़ लेना ताकि कोई क्वेश्चन आए तो आप उसको अटैम्प्ट कर सकें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 है और ये क्वेश्चन भी करंट अफेयर्स से आया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो नवंबर मंथ का करंट अफेयर्स पूछा गया है और आपका एग्जाम जो है जनवरी 2023 में हुआ था, तो इसलिए बोल रहा हूँ एक साल के करंट अफेयर्स आपको पढ़ के रखने हैं। जो अगला जीडी का एग्जाम है वो 2024 फरवरी में होना है, यानी कि इससे पहले 2023 के जनवरी से लेकर दिसंबर तक के करंट अफेयर्स पढ़ लेना। वो मैंने वीडियो बना रखी है, मेरी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहाँ से आप देख के सारे करंट अफेयर्स कवर कर लेना, उससे बाहर आपका कोई करंट अफेयर्स नहीं आने वाला है, ठीक है। देखो यहाँ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, नवंबर 2022 में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो वो थे सी वी आनंद बोस। तो राज्यपाल हो गए, मुख्यमंत्री हो गए, इनके नाम जरूर पढ़ लेना, यहाँ से काफी क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 है और ये जो क्वेश्चन है ज्योग्राफी से आया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा सौर मंडल का बाह्य ग्रह है? तो वो शनि ग्रह है जो सौर मंडल का बाह्य ग्रह है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो किस टाइप से आपका पेपर सेट किया जाता है जीएस का, और कहाँ कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप यहाँ से ये आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 है, ये इंग्लिश में आ गया है, बाकी मैं हिंदी बता देता हूँ आपको। एल्यूमिनियम प्रगलन किस उद्योग से संबंधित है? तो वो है मेटालॉजिकल इंडस्ट्री, यानी कि धातु उद्योग से संबंधित है। तो साइंस से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे मिलेंगे दो क्वेश्चन मान के चलो आने तय हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है और ये क्वेश्चन जो है आपका एक तरीके से पॉलिटी से मान सकते हो। जीएसटी एक्ट कब आया था? सभी को पता है 1 जुलाई 2017 को जीएसटी एक्ट देश में लागू हो गया था। तो इजी क्वेश्चन है ये, तो काफ़ी रिपीटेड होता है ये क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है, ये लास्ट क्वेश्चन है Shift का और ये इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है, ये दूसरा क्वेश्चन है इकोनॉमी से। तो इकोनॉमी से मैंने हर एक सेट के अंदर दो क्वेश्चन देखे हैं, तो आपको इकोनॉमिक्स के 300-400 क्वेश्चन पढ़ के रखना, अगर कोई क्वेश्चन आपका फंस जाए तो आप इजीली कर लें, ठीक है। डैश आयात को प्रतिबंधित करता है और घरेलू उत्पादकों की विदेशी प्रतिस्पर्धा में सहायता करता है, टैरिफ या कोटा। तो ये दोनों ही चीज़, अगर हम किसी विदेश से कोई माल अपने देश में मंगाते हैं ना, तो उनके ऊपर हम टैरिफ और कोटा लगा देते हैं ताकि उनका माल महंगा हो जाए और हमारे देश में बना हुआ माल सस्ता रहे तो वो ज़्यादा बिक सके। तो ये दोनों ही यूज़ करते हैं। तो इकोनॉमी से आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे मिलेंगे तो आपको पढ़ के रखने इकोनॉमी, ठीक है। Shift नंबर 2 है और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देख सकते हो इसका। पाटलिपुत्र में स्थानांतरित होने से पहले डैश कई वर्षों तक मगध की राजधानी थी, तो राजगृह। तो हिस्ट्री से क्वेश्चन और मॉडर्न हिस्ट्री या हम बात करें एशियन हिस्ट्री की, तो वहाँ से क्वेश्चन आने तय है। तो हिस्ट्री से जो है आपके 2 या 3 क्वेश्चन रहेंगे रहेंगे, तो आपको प्रिपेयर करके चलना है किस तरीके से आपको हिस्ट्री के जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, और शिफ्ट सेकंड के अंदर थोड़े टफ क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि आप सेकंड क्वेश्चन दे सकते हो, कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन 2.0 दिशा निर्देश हमारे शहरों को डैश बनाने में राज्यों की सहायता करने के उद्देश्य से तैयार किए गए हैं, तो वो थी जल सुरक्षित। तो किस तरीके से जल सुरक्षित हो राज्यों के अंदर, तो इसलिए अटल मिशन 2.0 दिशा निर्देश हमारे राज्यों को सहायता करने के उद्देश्य से तैयार किए गए हैं। तो अब देख सकते हो क्वेश्चन का लेवल कैसा है। तो सेकंड शिफ्ट के अंदर थोड़ा टफ पेपर देखने को मिला है जीएस का। तो उसी प्रकार आप थर्ड क्वेश्चन देख सकते हो, रेलवे ईयर बुक 2019-20 के अनुसार भारत में छोटी लाइन की लंबाई कितनी है? तो 1604 किलोमीटर की लंबाई है छोटी लाइन की। तो आप क्वेश्चन का लेवल चेक कर सकते हो शिफ्ट सेकंड के अंदर किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और वहीं पे शिफ्ट फर्स्ट के अंदर कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा अंदाजा मिल सकता है क्वेश्चन का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है और इस शिफ्ट के अंदर ये पहला करंट अफेयर्स है और कितना टफ है ये देख सकते हो लेवल करंट अफेयर्स का। निम्नलिखित में से किस भारतीय मंत्री ने संयुक्त राज्य जलवायु परिवर्तन रूपरेखा सम्मेलन कॉप 27 में स्वीडन के साथ लीड आईटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? तो आप लेवल चेक कर सकते हो किस लेवल का करंट अफेयर्स पूछा गया है और इस शिफ्ट के अंदर काफी टफ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है और ये क्वेश्चन इकोनॉमी से आया हुआ है और इकोनॉमी से क्वेश्चन आपको देखने को मिलना तय ही है, यानी कि दो क्वेश्चन एक क्वेश्चन आना तय है, तो आपको इकोनॉमी पढ़ के चलनी है अगर आपको इकोनॉमी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और ये क्वेश्चन का लेवल देख सकते हो कितना टफ है वाला क्वेश्चन। निवल राष्ट्रीय उत्पादक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो वो ऑप्शन फर्स्ट सही है, N N P equals to G N P minus मूल्यह्रास कर दोगे तो हमें एन एन पी मिल जाएगा। तो काफ़ी टफ लेवल का इकोनॉमी क्वेश्चन दिया गया सेकंड शिफ्ट के अंदर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है और ये मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है। अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में किस संस्था की स्थापना हुई थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी बम्बई में। तो ठीक ठाक क्वेश्चन है ये, तो कर सकते हो अगर आपने थोड़ा सा मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ लोगे तो ये क्वेश्चन किया जा सकता है। वहीं पे क्वेश्चन नंबर सेवन देख लो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बास्केटबॉल के संदर्भ में स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आया हुआ है? तो खेल शुरू करने के लिए पांच पांच खिलाड़ियों की दो टीम की आवश्यकता होती है, ठीक है, बास्केटबॉल के संदर्भ में। तो आप लेवल चेक कर सकते हो, इस वाले सेट के अंदर काफ़ी टफ लेवल दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर एट है और अब एक क्वेश्चन इजी देखने को मिला है। वर्ष 2015 की योजना आयोग के स्थान पर डैश का गठन किया गया था, तो नीति आयोग का। तो ये क्वेश्चन इजी है। वहीं क्वेश्चन नंबर नाइन देख लो, काफी टफ क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांस ड्रिप सिंचाई तंत्र का उपयोग करता है? तो वो है मेघालय। जेन्युइनली टफ क्वेश्चन है ये, तो मुश्किल है कर पाना, ठीक है। तो शिफ्ट सेकंड के अंदर काफी टफ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, निम्नलिखित में से किसके अभाव के कारण कमजोर अस्थियां और दंत क्षय होता है? तो वो है कैल्शियम पूरी होंगी तो आपकी हड्डियां और दंत क्षय होने की संभावना हो सकती है। तो क्वेश्चन इजी है, ये किया जा सकता है क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है और ये स्टैटिक जीके से क्वेश्चन आया हुआ है, टफ क्वेश्चन है ये भी। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना जनवरी डैश में संवैधानिक निकाय के रूप में की गई थी। तो उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई थी। तो ये भी काफ़ी टफ क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन फैक्चुअल एकदम तो अंदाज़ा लगा पाना मुश्किल, अगर याद होगा तो कर सकते हो, अदरवाइज छोड़ना पड़ेगा जैसे बच्चा छोड़ के आया हुआ है। तो शिफ्ट सेकंड के अंदर काफ़ी टफ क्वेश्चन बनाए गए हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवा है और करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, कितना टफ बनाया गया है, यहाँ से आप लेवल चेक कर सकते हो करंट अफेयर्स का। कुशुकुंतला प्रभाकर रेड्डी नवंबर 2022 में तेलंगाना में डैश निर्वाचक क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य बनी। तो आप देख सकते हो लेवल करंट अफेयर्स का क्या है। तो इसलिए कह रहा हूँ आपको जो भी करंट अफेयर्स मिले साल भर का पढ़ लेना, ये मत सोचना ये तो आएगा ही नहीं तो वही एग्जाम में आ जाए कहीं। तो इसलिए करंट अफेयर्स जो भी पढ़ रहे हो ध्यानपूर्वक पढ़ना जरूर उनको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरहवा देख लो, ये भी काफ़ी टफ क्वेश्चन है। इस सेट में जनरली बहुत टफ क्वेश्चन डाले गए हैं जीएस के। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलॉग राष्ट्रीयता की दृष्टि से डैश थे, तो वो अमेरिकन थे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लेवल किस लेवल के करंट अफेयर डाले गए हैं शिफ्ट सेकंड के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है और ये साइंस से क्वेश्चन आया हुआ है। उस तत्व की पहचान कीजिए जो उपधातु नहीं है, तो जेनॉन उपधातु नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लो, फूलदेही जो कि एक फसल उत्सव है मुख्य रूप से भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो उत्तराखंड राज्य में जो है फूलदेही उत्सव मनाया जाता है, जो फसल उत्सव है एक। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लो, कितना टफ क्वेश्चन है ये भी। विश्व प्रसिद्ध नृत्यांगना गुलाबो स्पेरा को निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली के लिए जाना जाता है? तो कालबेलिया शैली के लिए जाना जाता है इनको। क्वेश्चन नंबर सत्रह है और ये पॉलिटी से क्वेश्चन आया हुआ है, इजी क्वेश्चन है ये वाला। तो चलो, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है? तो अनुच्छेद तेईस और चौबीस है जो शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है, यानी कि ये हमारा फंडामेंटल राइट से संबंधित क्वेश्चन आया हुआ है। ये इजी क्वेश्चन है, किया जा सकता है वाला क्वेश्चन तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह है और ये भी पॉलिटी से क्वेश्चन आया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन तब अध्यादेश जारी कर सकता है जब राज्य विधानमंडल सत्र ना हो और वह संतुष्ट हो कि तत्काल कार्रवाई की आवश्यकता है? तो राज्यपाल ये कार्य कर सकता है जब उसको लगे कि कुछ इस तरीके की घटना घटित हो रही है जहाँ पे किसी कानून की आवश्यकता है, तो राज्यपाल कोई भी अध्यादेश जारी कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है और ये करंट अफेयर से क्वेश्चन आया हुआ है। निम्नलिखित में से किस देश में आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 आयोजित किया गया था? तो वेस्ट इंडीज के अंदर आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप आयोजित किया गया था 2022 का। तो इजी क्वेश्चन है, ये किया जा सकता है, करंट अफेयर से आया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बीस है, ये लास्ट क्वेश्चन है शिफ्ट का। असम सरकार की ओर से सर्वश्रेष्ठ नृत्य निर्देशक के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जतिन गोस्वामी जी को ये सम्मानित किया गया है। तो देख सकते हो करंट अफेयर से क्वेश्चन है बेसिकली। तो आपको पता चल चुका होगा शिफ्ट सेकंड के अंदर कितना टफ पेपर बनाया गया था। वहीं पे शिफ्ट फर्स्ट के अंदर काफ़ी ईजी क्वेश्चन थे, मतलब कि चार पाँच क्वेश्चन तो आराम से किया जा सकते हैं। अगर आपने जनरल अवेयरनेस ऐसी पढ़ ली होगी तब भी आप कर सकते हो। बाकी शिफ्ट सेकंड के अंदर जनरली बहुत टफ पेपर दिया गया था। तो आप यहाँ से आकलन कर सकते हो कि किस टाइप के पेपर बनाए जाते हैं। शिफ्ट नंबर थर्ड है और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में पारित किया गया था और डैश में लागू हुआ था, तो 2020 में लागू हुआ था उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम। क्वेश्चन नंबर सेकंड है और ये भी इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है, काफ़ी लेंथी क्वेश्चन है। एक बाजार संरचना पर विचार करें जिसमें फर्मों की संख्या काफ़ी अधिक होती है और फर्मों का निर्बाध प्रवेश और बाहरी गमन होता है, किंतु उनके द्वारा उत्पादित वस्तु सजातीय नहीं होती। ऐसी बाजार संरचना को डैश कहा जाता है। तो ऐसी बाजार संरचना को हम एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा कहते हैं। तो काफ़ी लेंथी क्वेश्चन है, काफ़ी टफ क्वेश्चन है इकोनॉमी का, और इकोनॉमी से दो क्वेश्चन आने तय हैं, ये हमने हर एक सेट के अंदर देख लिए हैं, तो इसलिए आपको इकोनॉमी पढ़ के चलनी पड़ेगी, यानी कि 300-400 क्वेश्चन लगा के रखने पड़ेंगे इसके भी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लो, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में वर्ष 2014 में लुसोफोनिया खेलों की मेजबानी की थी? तो वो गोवा ने की थी। ये क्वेश्चन मैंने इससे पहले भी कवर किया है, यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन है। अगर आप वीडियो उठा के देखोगे तो ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन जो रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, हिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है। सम्राट अशोक डैश के पुत्र थे, तो वो बिंदुसार के पुत्र थे। बच्चे ने बिंबिसार मार दिया क्योंकि इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा समानता रहती है, हमारे बच्चा बिंबिसार मार के आ जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी, निम्नलिखित में से किसे फूल्स गोल्ड के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो एफ ई एस टू को हम फूल्स गोल्ड के रूप में जानते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, साइंस से क्वेश्चन आया हुआ है, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र बताना है। काफ़ी टफ क्वेश्चन है, ठीक है। एक साइंस से दो क्वेश्चन आने या तीन क्वेश्चन आने रहेंगे ही रहेंगे, तो आप देख सकते हो कैसे आपको इसकी भी प्रैक्टिस करके चलनी है। क्वेश्चन नंबर सात देख सकते हो कितना टफ है। डैश में जेम्स मिल एक रॉकेट अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक ने एक विशाल तीन खंड का काम a history of British India प्रकाशित किया। तो काफ़ी टफ क्वेश्चन है, काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन है। 1817 में काम किया था, तो आप देख सकते हो किस लेवल का ये क्वेश्चन बनाया गया है। तो जीएस का जो लेवल है ना जीडी के अंदर, वो काफ़ी जगह पे टफ देखने को मिला है। तो यहाँ से ये समझ आ रहा है जीएस के अंदर थोड़ा सा आपका किस्मत का साथ होना भी बहुत ज़रूरी है। अगर इस लेवल के क्वेश्चन आपके सेट के अंदर आ गए, यानी कि आपके शिफ्ट के अंदर आ गए, तो ये प्रॉब्लम में डाल सकते हैं आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, वे श्रमिक जो अपनी आजीविका कमाने के लिए एक उद्यम के मालिक हैं और उसका संचालन करते हैं, उन्हें डैश के रूप में जाना जाता है। तो ऐसे उद्यमी कौन होते हैं? जो खुद ही एक उद्यम चला रहे होते हैं, उसका खुद ही मालिक होते हैं और खुद ही एम्प्लॉय होते हैं। तो ऐसे लोगों को हम स्वनियोजित यानी कि सेल्फ एम्प्लॉयड बोलते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है और स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आया हुआ है। आगा खान गोल्ड कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो वो हॉकी से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है और काफ़ी हटके क्वेश्चन पूछा गया है ये। विशाखापट्टनम डैश स्थल रुद्र और अच्छी तरह से संरक्षित बंदरगाह है, तो वो है गहरा। आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हो कैसे दे रखे हैं, तो काफ़ी हटके क्वेश्चन पूछा गया है ये वाला तो जीएस का। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा देख सकते हो, भारत की सातवीं पंचवर्षीय योजना की वास्तविक विकास दर क्या थी? छः परसेंट। मतलब कि इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, फैक्चुअल देख सकते हो किस टाइप का है। तो जीएस का लेवल कई सेटों के अंदर काफ़ी टफ भी देखने को मिल रहा है, तो आप देख सकते हो अगर आपकी किस्मत ठीक रहेगी तो आपका लेवल ईजी हो सकता है, अदरवाइज टफ लेवल भी देखने को मिल सकता है जीएस का तो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है और पॉलिटी से क्वेश्चन आया हुआ है, इजी क्वेश्चन है। कानून का शासन किसी भी डैश की नींव है, जिसका अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है, तो वो लोकतंत्र है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है और वर्ल्ड ज्योग्राफी से क्वेश्चन आया हुआ है। किन दो देशों से मृत सागर की सीमा लगती है? तो इसराइल और जॉर्डन से मृत सागर की सीमा लगती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है और आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन आया हुआ है। हम्पी उत्सव प्रतिवर्ष निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। और आर्ट एंड कल्चर से आपको दो या तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो आपको आर्ट एंड कल्चर पढ़ के रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, Sarodi Saikia is an Indian classical dancer known for dash dance form. तो वो सत्रिय नृत्य के लिए जाने जाते हैं। अगर हम बात करें सत्रिय नृत्य की तो ये असम का एक शास्त्रीय नृत्य है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये नृत्य भी याद रखना। और इंडिया के जो मुख्य आठ शास्त्रीय नृत्य है वो जरूर पढ़ के रखना, वहाँ से काफ़ी बारी क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह देख सकते हो, स्टैटिक जीके से क्वेश्चन आया हुआ है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को उड़ीसा नृत्य के उनके योगदान के लिए वर्ष 2008 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो काफ़ी टफ क्वेश्चन रहते हैं क्योंकि जनरली बहुत ही मुश्किल होता है किसी को याद रहे, तो ऐसे क्वेश्चन आपको छोड़ने पड़ेंगे, करने की जरूरत नहीं है, नहीं तो गलत होगा, नेगेटिव मार्किंग जाएगी फिर। देख सकते हो क्वेश्चन नंबर सत्रह, राज्य विधायिका के उच्च सदन को डैश के रूप में जाना जाता है, तो काफ़ी ईजी है, विधान परिषद। ठीक है ना, राज्यसभा होती है और विधान परिषद होती है। टोटल सात राज्यों में अभी हमारे विधान परिषद आपको मिलेगी। क्वेश्चन नंबर अठारह है और ये भी करंट अफेयर से क्वेश्चन है। नवंबर 2022 की स्थिति के अनुसार भारत में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो आप देख सकते हो मनसुख मांडविया जो है भारत में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं। तो करंट अफेयर्स का लेवल आप चेक कर सकते हो, तीनों सेट के अंदर आपने देखा होगा किस टाइप का करंट अफेयर्स पूछा गया है अभी तक, ठीक है। तो यानी कि एक साल का करंट अफेयर्स आपको पढ़ के रखना है और वो सारे करंट अफेयर्स आपको मेरी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे एक साल के, तो आपको उनको पढ़ लोगे, उनसे बाहर कोई क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा करंट अफेयर्स से, तो ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देख सकते हो, Prime Minister Narendra Modi inaugurate Arunachal Pradesh first greenfield airport in which city? तो कौन सी सिटी के अंदर हमारे प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश में ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट का उद्घाटन किया था? तो उसका आपको नाम बताना है। तो, तो होलोंगी में ये एयरपोर्ट का उद्घाटन किया गया था। तो ये भी करंट अफेयर्स से क्वेश्चन है बेसिकली, तो आप देख सकते हो किस टाइप करंट अफेयर्स पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। क्वेश्चन नंबर बीस है, ये लास्ट क्वेश्चन है शिफ्ट का। निम्न में से मुख्यतः किस उद्योग में बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में उपयोग किया जाता है? तो एल्युमिनियम उद्योग के अंदर बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में उपयोग किया जाता है। तो आप देख सकते हो साइंस से क्वेश्चन है ये भी। तो 20 क्वेश्चन है ये। शिफ्ट सेकंड और शिफ्ट थर्ड के अंदर काफ़ी टफ जीएस के क्वेश्चन रहे हैं, तो थोड़ी किस्मत का भी यहाँ पे काम है। अगर आपके सेट के अंदर इजी जीएस आ जाएगी तो आप ज़्यादा टाइम करके अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। शिफ्ट नंबर फोर्थ है और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, और ये क्वेश्चन जो करंट अफेयर्स से आया हुआ है, जून मंथ का करंट अफेयर्स है। जून 2022 में विपक्षी दलों द्वारा भारत के राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार कौन था? तो आप देख सकते हो करंट अफेयर्स किस टाइप का पूछा गया है। तो ईजी है, आराम से हो सकता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहते हैं। तो करंट अफेयर्स के लेवल को आप चेक करके चल सकते हो किस तरीके के करंट अफेयर्स आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है और पॉलिटी से क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो। डैश मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान के भाग फोर्थ ए अनुच्छेद डैश में सूचीबद्ध किया गया है। तो टोटल 11 हमारे पास मूल कर्तव्य हैं और भाग फोर्थ ए के अंदर अनुच्छेद इक्यावन ए में इन्हें सूचीबद्ध किया गया है। तो काफ़ी ईजी है और पॉलिटी के मैंने क्वेश्चन डाल रखे हैं अपने चैनल की प्लेलिस्ट में, तो उनको जरूर देख लेना, वहाँ से आपको एक से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल ही मिल जाएंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में इस अधिनियम के अंतर्गत अंतर धर्म विवाह किए जा सकते हैं। तो वो है विशेष विवाह अधिनियम, जिसके अंतर्गत अंतर धर्म विवाह किए जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है और ये भी करंट अफेयर से क्वेश्चन आया हुआ है। सितंबर 2022 में भारत के सोलहवें अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो आप लेवल चेक कर सकते हो करंट अफेयर्स का और आपको किस तरीके से फॉलो करने हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, ज्योग्राफी से क्वेश्चन आया हुआ है। निम्नलिखित सूची में से एक वामन ग्रह की पहचान करें। तो प्लूटो वो है जो वामन ग्रह है, आप देख सकते हो यहाँ पे ज्योग्राफी से कैसा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसी राज्य में मंत्रियों की रैंक और विभाग का आवंटन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? तो वो मुख्यमंत्री डिसाइड करता है इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात देख सकते हो, खाद्य श्रृंखला में किसी जीव की विशिष्ट स्थिति क्या कहलाती है? तो पोषी स्तर किसी जीव की विशिष्ट स्थिति कहलाती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, इजी क्वेश्चन है, 2020 ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक की मेजबानी डैश द्वारा की गई थी, तो वो जापान के द्वारा की गई थी। इजी क्वेश्चन है ये तो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख सकते हो, निम्नलिखित में से कौन से अशोक के शासन में एक प्रांतीय राजधानी थी? तो वो कौन सी थी? वो दोनों ही रही हैं, तक्षशिला और उज्जैन अशोक के शासनकाल में प्रांतीय राजधानी थी। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, चेक लिखने वाले व्यक्ति या संस्था को भुगतानकर्ता या डैश के रूप में जाना जाता है, तो वो आहर्ता के रूप में जाना जाता है। तो आप Shift फोर्थ के अंदर लेवल देख सकते हो क्वेश्चन कैसा बनाया गया है। काफ़ी क्वेश्चन जो है एक जनरल अवेयरनेस जैसे डाले गए हैं, मतलब कि आम जिंदगी में यूज़ होने वाली चीज़ें भी यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा देख सकते हो, ये भी एक तरीके से जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है। मकर संक्रांति उत्तरायण की शुरुआत का प्रतीक है, यह डैश को मनाई जाती है, तो 14 जनवरी को हम मकर संक्रांति मनाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह देख सकते हो, भारत में हरित क्रांति 1960 के दशक में अंत में शुरू हुई थी, तो पंजाब में सबसे एंड में जो है हरित क्रांति शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर तेरहवा है और इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है ये भी, उन लोगों के लिए क्या शब्द प्रयोग किया जाता है जो नियमित रूप से निर्धनता रेखा के अंदर और उससे बाहर होते रहते हैं, तो ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं हम? चक्रीय निर्धन लोग बोलते हैं। तो इकोनॉमी से क्वेश्चन भी देखने को मिल रहे हैं और आपने चारों सेट में देख लिए होंगे, दो क्वेश्चन तो हैं ही हैं ही, ठीक है ना। तो यानी कि दो क्वेश्चन तो आने की संभावना है ही एग्जाम के अंदर, तो इसलिए बोला चार सौ पाँच सौ क्वेश्चन पढ़ के रखना इकोनॉमी के भी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है और ये भी आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य प्रकार झारखंड से संबंधित नहीं है? तो लावणी है। लावणी मुख्य रूप से महाराष्ट्र में मनाया जाता है, बाकी जो है झारखंड से संबंधित है। तो आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन भी आने की संभावना रहेगी एग्जाम के अंदर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य को संगीत नाटक अकादमी फेलो से सम्मानित किया गया है? तो वो है सुनील मानसिंह, जिन्हें संगीत नाटक अकादमी फेलो से सम्मानित किया गया है। और संगीत नाटक अकादमी से आपको क्वेश्चन पढ़ के रखने हैं, ये काफ़ी Shift के अंदर मैंने क्वेश्चन देखे हैं इससे आते हुए, तो इसलिए कह रहा हूँ इस चीज़ को आपको पढ़ के रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह देख सकते हो, एल बी डब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? सभी को पता है क्रिकेट से संबंधित है, काफ़ी इजी क्वेश्चन डाला गया ये वाला। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख सकते हो, शेर खान ने डैश में चौसा में हुमायूं को हराया था, तो पंद्रह सौ उनतालीस में शेर खान ने चौसा में हुमायूं को हराया था। तो हिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर अठारह है और यहाँ पे आपको बताना है डैश एथेनाइक एसिड का रासायनिक सूत्र क्या है।
तो जो साइंस से कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं काफ़ी टफ लेवल के भी देखने को मिले हैं, आपने सब शिफ्ट में देख लिए होंगे साइंस के क्वेश्चन। आने तो दो ही हैं, दो या तीन, पर कुछ कुछ जगहों पे हमें साइंस के क्वेश्चन टफ देखने को भी मिले हैं अभी तक में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, औद्योगिक रूप से विकसित शहरी केंद्र आमतौर पर किससे घिरे होते हैं? तो वो कृषि ग्रामीण पृष्ठ प्रदेश से घिरे होते हैं। तो जहाँ पे भी आपको ना उद्योग मिलेंगे ना, तो उनके आसपास आपको कृषि ग्रामीण पृष्ठ प्रदेश मिलेंगे मिलेंगे क्योंकि उनको कच्चे माल की बहुत ज़रूरत होती है। तो ये चाहते हैं कि उनका कम से कम लॉजिस्टिक लगे और उनको माल जो है कम से कम खर्चे में मिल जाए, तो उनके आसपास आपको कृषि ग्रामीण पृष्ठ क्षेत्र जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में बीस है और ये लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, which of the following organisation governs the international trade? तो वो कौन सी बॉडी है जो इंटरनेशनल ट्रेड को गवर्न करती है? तो वो है डब्ल्यू टी ओ, यानी कि विश्व व्यापार संगठन, और इसका मुख्यालय जो है जनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। और एक सौ चौंसठ इसके करंट में मेंबर्स हैं, ठीक है। तो ये फ्रेंड बीस क्वेश्चन थे और हमने टोटल अस्सी क्वेश्चन यहाँ पे देख लिए। इससे पहले वाले पार्ट के अंदर हमने अस्सी क्वेश्चन वहाँ देख लिए थे। टोटल एक सौ साठ क्वेश्चन आपको हमने दो वीडियो के अंदर दे दिए हैं और उससे ज़्यादा वीडियो मेरी चैनल की प्लेलिस्ट में पड़ी हैं, तो आप सबको देख लेना, आपको एक कंप्लीट ओवरव्यू मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन रहते हैं, कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और किस तरीके से आप जीएस को तैयार कर सकते हैं जीडी के लिए, ठीक है। क्योंकि बीस क्वेश्चन आएंगे और अगर आप इसमें बारह तेरह क्वेश्चन ठीक करके आ जाते हैं तो आप काफ़ी नियर होंगे ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो सारी वीडियो आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, उनको भी जरूर देखना। करंट अफेयर्स भी मिल जाएंगे और रीजनिंग की वीडियो भी मिल जाएंगी। तो सारी वीडियो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में पड़े हैं, उन सबको देखें और अपने प्रिपरेशन को बेहतर करते हुए इस बारी का GD Constable आप निकाल के आएँ। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन क्लिक करके जाएँ ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम पर पहुँच रहे हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।